आपका इमेज कुछ और था, आप एक सहज सरल से मामा जी थे, अब आप बुलडोजर मामा कहलाते हैं।
एक सूत्र वाक्य है हमारा, सज्जनों के लिए फूल से ज़्यादा कोमल और दुष्टों के लिए वज्र से ज़्यादा कठोर। हमने नक्सलवाद को ध्वस्त कर दिया, सिमी के नेटवर्क को हमने तोड़ा और सिमी के आतंकवादी अगर भोपाल जेल से भागे, एनकाउंटर में थोड़ी दूर ही ढेर कर दिए गए।
फिर जब बुलडोजर चलता है तो आरोप ये है कि अवैध तरीके से होता है।
बेटी के साथ दुराचार किया, जेल चले गए। हमको लगा कि ऐसे टेढ़े लोगों को ठीक करने के लिए कुछ और एक्स्ट्राऑर्डिनरी कदम उठाने जरूरी है, इसलिए अगर बुलडोजर चलता है तो ऐसी घटनाओं पर ही चलता है।
आईएनडीआईए की ग्रुपिंग, उसके बारे में आप क्या समझते हैं?
शेर की खाल ओढ़ के कोई भेड़ या शेर नहीं बन जाता। अगर इनको अलग-अलग छोड़ दिया जाए तो एक दूसरे को काटे, एक दूसरे के खिलाफ ही काम करते हैं, अलग-अलग राज्यों में लड़ते रहें और किस ढंग से लड़ते रहें ये देश जानता है।
इंडिया की जो ग्रुपिंग है वो कहती है कि अगर बीजेपी तीसरे टर्म में आ जाती है तो हर इंस्टीट्यूशन को वो अपने कब्जे में ले लेगी।
सारे आरोप उनके या जो वो कह रहे हैं हास्यास्पद है। ये वो लोग हैं जिन्होंने लोकतंत्र का गला घोंटने का पाप किया था। यही कांग्रेस थी जिसने इमरजेंसी लगाई थी, लोकतंत्र का गला घोंटा था, संविधान की धज्जियां उड़ा दी थी।
You been chief minister 17 to 20 years, तो आप अपने आप को नहीं समझते कि लोग सोचते कि हाँ भाई फिर से वो शिवराज जी?
मैं तो प्यारा मामा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.